कुछ ही देर में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और उनके परिवार के सदस्य जोली ग्रांट एयरपोर्ट पहुंचने वाले हैं। तमाम तैयारियां यहां पर हो गई है। सिक्योरिटी की अगर बात करें तो तमाम सिक्योरिटी के यहां अधिकारी कर्मचारी अपनी तमाम तैयारियों में लगे हुए हैं और अगर जोली ग्रांट एयरपोर्ट पर कोई दिख रहा है तो केवल Samajwadi Party के कार्यकर्ता हैं। हुजूम यहाँ पर देखने को मिल रहा है और थोड़ी देर बाद में अखिलेश यादव यहाँ पहुँचेंगे और उसके बाद में सड़क मार्ग से होते हुए नमामि गंगे चंडी घाट पर पहुंचेंगे और नेताजी की अस्थि को विसर्जन करेंगे। मेरे साथ में कुछ यूथ कार्यकर्ता हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है आपका?
एडवोकेट प्रमोद यादव, राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष, Mulayam Singh youth brigade, Samajwadi party.
आज नेताजी की अस्थि विसर्जन होगी, अखिलेश जी पहुंचने वाले हैं, किस तरीके से इस क्षति को आप देख रहे हैं?
ये उत्तर प्रदेश नहीं, पूरे हिंदुस्तान की क्षति है और मैं आपके चैनल के माध्यम से देश के महामहिम राष्ट्रपति महोदय जी से धरती पुत्र, करोड़ों किसानों, मजदूरों, छात्र, नौजवानों के नेता परमादरणीय श्रद्धेय नेताजी के लिए भारत रत्न की मांग करता हूं। नेताजी सच्चे मायने में भारत रत्न हैं, जिन्होंने एक किसान परिवार में जन्म लेकर इस धरती माता के रूप में, धरती माता पर पधार कर एक अवतार के रूप में आए और जब से नेताजी सुरग सिधारे हैं, आप देख रहे हो सैफई के अंदर लाखों लोग, पूरे भारतवर्ष से लाखों लोग आ रहे हैं। देश का ऐसा कोई नेता नहीं है, विश्व का कोई ऐसा नेता नहीं है जो सैफई में नहीं पहुंच रहा। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि हमारे नेताजी परम आदरणीय श्रद्धेय धरती पुत्र माननीय मुलायम सिंह यादव जी को भारत रत्न दिया जाए और उनको एक सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित की जाए।
आप बताइए, आप कहाँ से आए हैं? कुछ आप कहाँ कहाँ से आए?
मैं मेरठ से चौधरी रबनवाज, राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य, मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड।
आज नेताजी की अस्थि को विसर्जन का, का कार्यक्रम है, बहुत बड़ी क्षति है और Samajwadi Party के कार्यकर्ताओं का हजूम जुटा हुआ है।
ये क्षति उत्तर प्रदेश नहीं, पूरे हिंदुस्तान की राजनीति की एक इतनी बड़ी क्षति है कि जैसे अंगूठी से कोई नगीना खो गया हो। माननीय मुलायम सिंह जी ने इस देश में बहुत कुछ कुर्बानियाँ दी, गरीब अमीर सभी को साथ लेकर चले। जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं को आज उन्होंने कैबिनेट में पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँचाने का काम किया। गरीब लोगों को, गरीब कार्यकर्ताओं को कंधे लगाते थे। राजनीति में देश की बहुत सहयोग रहा माननीय नेताजी का। मैं मीडिया के द्वारा भारत सरकार से ये मांग करता हूँ कि माननीय नेताजी को हमारे भारत रत्न से नवाजा जाए।
जी चलिए, यूथ कार्यकर्ताओं का ये मानना है कि मुलायम सिंह यादव जी को भारत रत्न दिया जाए।
जिसका जलवा कायम है उसका नाम मुलायम है।
लिहाजा अभी थोड़ी देर बाद में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जोली ग्रांट एयरपोर्ट से निकलकर गंगा घाट पहुंचेंगे और नेताजी की अस्थि को विसर्जन करेंगे।
नेताजी अमर रहे, अमर रहे।
अपने सहयोगी कैमरा पर्सन क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ Vinod Kumar, ABP Ganga, Jolly Grant airport.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।